dry fruit laddu को अगर आप एक नए टेस्ट के साथ बनाना चाहते हैं, वो भी बिना शक्कर व गुड़ के, सिर्फ दो चम्मच घी यूज करके ये healthy laddu बनाएंगे, तो फिर वीडियो पूरा देखना ताकि एक भी ट्रिक आप मिस ना करें। टेंशन रिलीज करना, डाइजेशन बेहतर करना और वेट कंट्रोल करना, हीमोग्लोबिन बढ़ाना, ऐसे बहुत से गुण हैं खजूर और अंजीर में। और खजूर और अंजीर का ही बेस रखेंगे हम इस लड्डुओं में। थोड़ी खट्टी थोड़ी मीठी, विटामिन सी से भरपूर, न्यूट्रिएंट्स का पावर हाउस है ये क्रेनबेरी, जो कि कैंसर से हमें दूर रखती है। और भी बहुत सारे हेल्दी ड्राई फ्रूट्स और सीड्स हम इसमें यूज करेंगे। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और अगर आप न्यू हैं तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल बटन जरूर एक्टिवेट कर लीजिए, क्योंकि उसी से हमारे न्यू न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिलेंगे। Thank you. सबसे पहले हम अंजीर को तेज गर्म पानी में भिगो देंगे 15-20 मिनट के लिए, ताकि ये सॉफ्ट हो जाएं। 6 से 7 अंजीर मैंने यहाँ लिए हैं, इसको कवर करके मैं साइड रख दूंगी। सभी ड्राई फ्रूट को हम थोड़े से घी के अंदर थोड़ा सेक कर फिर लड्डू में डालेंगे, ताकि लड्डू की शेल्फ लाइफ बहुत अच्छी रहे। एक कढ़ाई में मैंने एक बड़ा चम्मच घी लिया है, उसमें मैंने डाला है बादाम और काजू। बादाम और काजू दोनों डाइजेशन के लिए बहुत फायदेमंद रहते हैं। ये हमारा वजन भी कंट्रोल करते हैं और हार्ट को भी बहुत हेल्दी बनाते हैं। धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए इनको सेकना है और 2-3 मिनट के बाद अब इसमें हम डालेंगे अखरोट की गिरी और पिस्ता, हरा वाला पिस्ता जो कि बिना नमक का है। आपने सुना ही होगा कि अखरोट हमारी ब्रेन की पावर बढ़ाने में बहुत मदद करता है और पिस्ता होता है प्रोटीन, विटामिन और आयरन से भरपूर, जो कि हमें सभी बीमारियों से दूर रखता है। 2-3 मिनट हमने अखरोट और पिस्ता को भी सेक लिया है, बस इसे हम एक चम्मच से करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। और इसमें जो बचा हुआ घी है उसी के अंदर हम डालेंगे अब सभी सीड्स। मैंने यहाँ पे कद्दू के बीज डाले हैं, वाटरमेलन के सीड्स डाले हैं और मेलन सीड्स यानी खरबूज के बीज डाले हैं और 2 चम्मच डाला है खसखस यानी पॉपी सीड्स। और मैंने 3 या 4 चम्मच यहाँ पे डाला है क्रेनबेरी। उसकी जगह आप काली किशमिश या गोल्डन कलर वा-, कलर वाली नॉर्मल किशमिश आती है वो यूज कर सकते हैं। इसे भी धीमी आंच पर हम 2-3 मिनट अच्छे से सेक लेंगे। फिर एक प्लेट में निकाल के इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे और फिर इसी कढ़ाई के अंदर हम सेकेंगे मखाने। मखाने में हम घी नहीं डालेंगे क्योंकि मखाने बहुत सारा घी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। धीमी आंच पे इसको काफी देर तक सेकना है, यानी कम से कम 8 से 10 मिनट। अगर हम थोड़ी देर में इसको उतार देंगे तो ये वापस से सोगी हो जाएंगे, इसलिए इसको अच्छे से क्रिस्पी होने तक हम सेकेंगे। फिर मिक्सर में डाल करके इसको हम दरदरा सा पीस लेंगे। अब हम यहाँ पर मिक्सर में डाल रहे हैं हमारे खजूर, जो कि बहुत ही सॉफ्ट हैं और सीडलेस हैं। आप सीड्स वाले खजूर हो तो उनके सीड्स अलग कर दीजिए और खजूर को पल्स रेट पे आप पीसेंगे, नहीं तो मिक्सर खराब हो जाएगा। यानी मिक्सर को चलाना और बंद करना है और दरदरा इसको पीस लेना है। अंजीर भी हमारे सॉफ्ट हो गए हैं, उसको भी मिक्सर में डाल के इस तरह से हम दरदरा सा पीस लेंगे।
अब हम यहाँ पे ड्राई फ्रूट जो कि सेक के रखा है, उसको एक मैं चॉपर के अंदर, जो कि हैंड चॉपर है, उसमें चॉप कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको नाइफ से करके काट सकते हैं, लेकिन चॉपर में ये काम बहुत जल्दी हो जाता है। देखिए बढ़िया से ये ड्राई फ्रूट कट गया है, थोड़ा मोटा मोटा ही मैंने काटा है इसको। अब एक मोटे तले की कढ़ाई में हम लेंगे एक चम्मच घी और जो हमारा दरदरा पिसा हुआ खजूर और अंजीर है, उसको इसमें हम धीमी आंच पर भूनेंगे। हम इसको स्पून से अच्छे से मैश करते जाएंगे और भूनेंगे ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए और इसमें जितना मॉइस्चर है वो खत्म हो जाए और इसमें लम्प्स भी बिल्कुल नहीं रहें, क्योंकि इसी से हम लड्डुओं की बाइंडिंग करेंगे ताकि लड्डू बहुत ही खाने में स्वादिष्ट भी लगें और दिखने में भी बहुत सुंदर लगें। खजूर हमें एकदम सॉफ्ट वाले लेने हैं और उनको पीसते वक्त हमें पल्स रेट पे पीसना है जब तक ये एकदम अच्छे से पिस ना जाए। और अंजीर को भी हमें गर्म पानी में अच्छे से सोक करना है और फिर दोनों को इस तरह से मैश करते हुए भूनना है। जो सीड्स और क्रेनबेरी हमने भून के रखे थे उसे बिना पीसे साबुत ही हम इसके अंदर डालेंगे और जो हमने दरदरा सा ड्राई फ्रूट पीसा है वो डालेंगे और दरदरा सा पीसा हुआ मखाना डालेंगे इसके अंदर। और अब एक चम्मच मैंने यहाँ डाला है इलायची पाउडर। अब इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने गैस बंद कर दिया है, बस हमें ये सब चीज़ें अच्छे से मिक्स करनी है। ये जो हमने दो तीन तरह के सीड्स डाले हैं वो फाइबर और प्रोटीन से भरपूर होते हैं और हमारा वजन कंट्रोल करने में हमारी मदद करते हैं। और इसी तरह मखाने में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो कि हमारी स्किन, बालों और हड्डियों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। सभी फायदेमंद चीजें हमने इसमें डाली हैं, इसलिए एक लड्डू अगर आप मॉर्निंग में ये वाला खा लेंगे तो आप पूरा दिन एक्टिव रहेंगे और तरह-तरह के फ्लू जो फैले हुए हैं उन सबसे आपका बचाव होगा। अब एक और चीज से हम आपको इंट्रोड्यूस करवाते हैं जो कि गुणों की खान है और स्वाद से भरपूर है। ये है पीनट बटर जो कि HEALTH NINJA कंपनी का है और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है और फायदेमंद है। इसको हम इन लड्डुओं में कैसे यूज कर सकते हैं, इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए ये आगे हम आपको बताएंगे। ये है HEALTH NINJA कंपनी का मिल्क चॉकलेट फ्लेवर का पीनट बटर जिसमें कि बहुत बढ़िया क्रिस्प है और ये मिल्क चॉकलेट फ्लेवर का ही पीनट बटर है, लेकिन ये स्मूथ है एकदम। और ये है जिम जाने वालों का favourite crunchy peanut butter dark chocolate flavour में और इसमें वे प्रोटीन एडेड है। इसी कंपनी की आपको हाई प्रोटीन मुसली जो कि डार्क चॉकलेट फ्लेवर में भी और स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में भी मिल जाएगी आपको, जिसमें काफी मिलेट्स, सीड्स और बेरीज का यूज किया हुआ है। ये सभी प्रोडक्ट्स आपको HEALTH NINJA की वेबसाइट पर भी मिल जाएंगे और अमेज़न पे भी मिल जाएंगे। दोनों के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अब हम बना रहे हैं पीनट बटर के कॉम्बिनेशन से ड्राई फ्रूट कैंडी। अगर आपके बच्चे को पीनट बटर सूट करता है तो आप बच्चों को भी ये peanut butter dry fruit candy दे सकते हैं। सिलिकॉन के जो कैंडी के मोल्ड आते हैं उसके अंदर हमने हमारा ड्राई फ्रूट का मिक्सचर फिल कर दिया है और ऊपर से हम डाल रहे हैं मिल्क चॉकलेट फ्लेवर का पीनट बटर और ऊपर से पिस्ते की कतरन से हमने गार्निश कर दिया है। दूसरे मोल्ड के अंदर हमने डाले हैं रोज पेटल्स और इसके ऊपर हमने पहले लड्डू का मिक्सचर मोल्ड में डाला है और इसमें हम बीच में एक होल कर देंगे चम्मच के बैक हिस्से से या किसी स्ट्रॉ से और इसी होल के अंदर अब हम भरेंगे पीनट बटर। चार साल से बड़े बच्चों को आप कम मात्रा में पीनट बटर दे सकते हैं। बच्चों को स्मूथ और मिल्क चॉकलेट वाला पीनट बटर दें, वे प्रोटीन पीनट बटर बच्चों को ना दें। यहाँ पर हम डार्क चॉकलेट पीनट बटर को बाइंडिंग के लिए यूज कर रहे हैं। हमने हमारे लड्डू वाले मिक्सचर में एक बड़ा चम्मच भर के पीनट बटर डाला है, डार्क चॉकलेट वाला। उसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके गोल गोल लड्डू हम तैयार कर लेंगे और इन लड्डुओं के ऊपर हम लगाएंगे पिस्ते की कतरन। अब ये लड्डू खाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और स्वादिष्ट हैं। जिम जाने वालों के लिए पीनट बटर का इस तरह से लेना बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। पीनट बटर को आप पराठे पे लगाकर, ब्रेड पे लगा के खा सकते हैं। इसकी कुकीज़ भी बनती हैं और इसका केक भी बहुत बढ़िया बनता है। और HEALTH NINJA कंपनी के पीनट बटर्स आपको तीन चार वेराइटीज़ में मिल जाएंगे और और भी काफ़ी सारी हेल्दी चीज़ें आपको इनकी वेबसाइट पर दिख जाएंगी। देखिए, मैं नॉर्मल बिना पीनट बटर के भी लड्डू बनाए हैं और पीनट बटर वाले लड्डू भी बनाए हैं और बच्चों के लिए मिल्क चॉकलेट पीनट बटर वाले कैंडीज भी बनाई हैं। आपको हमारी रेसिपीज पसंद आ रही हों तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अगर आप हमारी चैनल पर बिल्कुल न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस करने के बाद ऑल बटन जरूर एक्टिवेट कीजिए और ये सब बिल्कुल फ्री है। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू recipe के साथ। Thank you, धन्यवाद।